जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है और उस ज्योतिष ज्ञान में मैं बेसिक से लेके एडवांस तक की astrology पूरी पढ़ाऊंगा और आप यदि उसको पढ़ते हैं तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा सोचना है। और अब पीछे मैं राशियों के स्वभाव के बारे में बता रहा हूं आपको, डिफरेंट राशियों और लगन वाले लोगों के क्या स्वभाव होते हैं, कैसी उनकी स्ट्रेंथ होती है, क्या उनकी हायर स्ट्रेंथ है, क्या उनकी लोअर स्ट्रेंथ है। आज मैं आपको कुंभ राशि वाले लोगों के, या जो कुंभ राशि या कुंभ लगन जिनका है, उनकी क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेसेस हैं, क्या उनकी क्वालिटीज हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो ज्यादा समय ना व्यक्त करते हुए मैं आपको स्क्रीन शेयर कर लेता हूं और वो प्रेजेंटेशन मैं आपको दिखा देता हूं जो इसके ऊपर बना है कुंभ राशि के ऊपर। कुंभ राशि वाले के अंदर भी जैसे बाकी लगन वाले जातकों में कुछ अच्छाई है, कुछ बुराई है, कुछ अच्छी क्वालिटी है, कुछ बुरी क्वालिटी है, ऐसे ही इनके अंदर भी कुछ अच्छाई बुराई दोनों चीजें हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि का जो लॉर्ड होता है, स्वामी होता है, वो शनि होता है। हर ग्रह को दो दो राशियां दी गई हैं। इसी प्रकार से शनि को भी मकर और कुंभ दो राशि दी गई हैं, दस नंबर और ग्यारह नंबर। सिंबल क्या है इसका? सिंबल इसका यह है कि एक आदमी है, उसने घड़ा रखा हुआ है और उसमें जल है और जल वो गिर रहा है नीचे, छलक रहा है। तो ये सिंबल है इसका, जल धारण करने वाला एक आदमी है। तो इसका मतलब ये द्विपद राशि है। द्विपद राशि मीन्स दो पैरों वाली राशि है। अच्छा, आगे बताऊंगा इसके बारे में। आइडियल मैच साइन क्या है इसके लिए कि जो मिथुन और तुला राशि वाले लोग या मिथुन और तुला लगन वाले लोग, इन लोगों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। उनसे इनकी वेवलेंथ मैच करती है, उनसे इनकी दोस्ती अच्छी रहती है। लकी परफ्यूम, गैलबनम के नाम से एक परफ्यूम आता है, G A L B A N U M, Google पे आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके नाम से एक परफ्यूम आता है। ये पीछे भी मैंने किसी एक लगन वाले के लिए बताया है ये वाला परफ्यूम। तो ये परफ्यूम अगर ट्राई करें तो उनको बहुत फायदा मिलता है, एनर्जी मिलती है, कूल और काम रहते हैं और बड़ा कामों में मन लगता है। लकी नंबर क्या है इनके लिए? Three nine two seven six इनके लिए लकी नंबर है। लकी डेज क्या है इनके लिए? मंडे, थर्सडे, फ्राइडे, ट्यूसडे, ये चार दिन इनके लिए बड़े लकी होते हैं। इस दिन कोई काम स्टार्ट करें तो इनके लिए अच्छा रहता है। लकी जैम क्या है? वही नीलम है, ब्लू सफायर, गोल्ड, गोल्ड में पहना जाता है सेकंड फिंगर में। लकी कलर क्या है इनका? रेड है, येलो है, व्हाइट है, क्रीम है। इनको ग्रीन, ब्लू, ऑरेंज अवॉइड करना चाहिए। ग्रीन, ब्लू और ऑरेंज अवॉइड करना चाहिए। अगर आप व्रत रखना चाहते हैं, जो लोग कुंभ राशि या कुंभ लगन वाले हैं, तो वो व्रत शनिवार को रख सकते हैं। इसके बाद आता है इसमें एक चीज खास होती है कि ये लोग जो होते हैं ये पुष्पों और सुगंधित द्रव्यों के बड़े प्रिय होते हैं। इनको बड़ा अच्छा लगता है, सुगंधित चीजें बड़ी अच्छी लगती हैं। इनके आर्थिक पक्ष में भी उतार चढ़ाव आता रहता है। स्थिर साइन है, हमने बताया कि तीन तरह की राशियां होती हैं, चर, स्थिर और द्विस्वभाव। तो ये स्थिर राशि में आती है। स्थिर राशि वाले लोग थोड़ा बैठ के काम करना पसंद करते हैं। वो जो सोच लेते हैं, एक बार कमिटमेंट कर लेते हैं, फिर अपनी भी नहीं सुनते, प्रॉब्लम साथ में उनकी ये रहती है। जिद्दी थोड़े होते हैं, स्टबॉर्न कहलाते हैं जरा से, लेकिन उन्होंने जो सोच लिया एक बार, वो कमिट कर लिया तो कमिट करते हैं, काम को करते हैं। ये खास उनके अंदर बात होती है। स्थिर राशि मैंने आपको बता ही दिया, दक्षिण वेस्ट दिशा है, पश्चिम दिशा है, यानी पश्चिम दिशा में यदि ये लोग कुछ काम करें तो अच्छा सफलता मिलती है। मेल राशि है, मेल राशि है, पुरुष राशि है, तो पुरुषोचित गुण होते हैं इनके अंदर। द्विपद राशि है क्योंकि दो पैर होते हैं, तो द्विपद राशि वालों के लिए मैंने आपको बताया कि चतुष्पद राशि वाले जो होते हैं, जिनके चार पैर होते हैं, जैसे आपका मेष है या आपकी वृषभ है, ये राशि वाले लोग जो है इनको सोसाइटी में घुलने मिलने में प्रॉब्लम होती है। ये अपनी बात को कह देते हैं, दूसरे की बात दूसरे को बुरा लग रहा है या नहीं लग रहा है इस बात का ये ध्यान नहीं रखते। लेकिन ये लोग जो होते हैं, ये लोग बहुत समझदार होते हैं, द्विपद वाले अपनी बात को कहना जानते हैं और दूसरों की बात को भी सुनना जानते हैं, बहुत डिप्लोमेटिकली बात करते हैं, किसी को हर्ट नहीं करते। पंद्रह फरवरी और पंद्रह मार्च के बीच में सूर्य इस राशि में रहता है, कुंभ राशि में रहता है, जिसे माघ का महीना का, फागुन का महीना कहा जाता है, फागुन का महीना बोलते हैं। पंद्रह फरवरी से पंद्रह मार्च के बीच में सूर्य इस राशि में रहता है। और लगन वालों के लिए इन लगन तरह इनकी भी अपनी कुछ स्ट्रेंथ है, हायर स्ट्रेंथ है, लोअर स्ट्रेंथ है। वो क्या है? ह्यूमैनिटेरियन, मानवीय होते हैं बहुत, इनके अंदर मानवता बहुत होती है, कूट कूट के भरी होती है, ये इनके अंदर खास बात है। इंडिपेंडेंट होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहना नहीं चाहते। फ्रेंडली होते हैं, मित्रतापूर्ण व्यवहार रहता है इनका। प्रोग्रेसिव होते हैं, उन्नति की ओर पसंद, उन्नति को पसंद करते हैं, उन्नति की ओर बढ़ते हैं। इन्वेंटिव होते हैं, इन्वेंटिव मीन्स के कुछ ना कुछ आविष्कार, कुछ ना कुछ नया करने वाले ये लोग होते हैं। लॉयल होते हैं, बहुत आइडियलिस्टिक होते हैं, आदर्शवादी होते हैं, रैशनल हैं, बहुत प्रैक्टिकल होते हैं, अपनी चीजों को, लोग चीजों को समझने वाले होते हैं। गुड कन्वर्सेशनलिस्ट यानी अच्छा डिस्कशन करने वाले होते हैं। इनके अंदर ये खास बात रहती है कि अच्छा कन्वर्सेशन करते हैं, बातों को बहुत अच्छे से करते हैं। डिवोटेड टू लाइफ पार्टनर, जो भी इनका लाइफ पार्टनर होता है उसके लिए काफी डिवोटेड होते हैं, उसको पसंद करते हैं, उससे प्रेम करते हैं। मेक फ्रेंड्स वेरी सून, बहुत जल्दी मित्रों को बना लेते हैं, ये इनमें आदत होती है।
Wherever goes leave an indelible impression, जहां भी जाते हैं अपना एक इंप्रेशन, अपनी एक छाप छोड़ जाते हैं। ये इनके अंदर थोड़ा बहुत अच्छा वो रहता है। डिवोटेड टू फैमिली, फैमिली के प्रति भी बहुत डिवोटेड होते हैं, फैमिली के लिए बड़ा अच्छा रहते हैं। तो लाइफ पार्टनर के लिए अच्छा हो गया, फैमिली के लिए अच्छा हो गया, अपनी जिस महफिल में जाएं अपनी छाप छोड़ जाते हैं, बहुत जल्दी फ्रेंड्स बनाते हैं, बहुत रैशनल होते हैं, मानवता इनके अंदर भरी होती है। तो देखिए कितनी अच्छी क्वालिटीज इन लोगों के अंदर है जो कुंभ लगन वाले या कुंभ राशि वाले लोग हैं। लेकिन इनके साथ साथ कुछ इनके अंदर लोअर स्ट्रेंथ भी होती हैं, जिनको यदि इंप्रूव कर लें तो ये हायर स्ट्रेंथ बदल जाती हैं, हायर स्ट्रेंथ में चेंज हो जाती हैं और ये फिर अपने आप में एक संपूर्ण व्यक्तित्व बन जाता है। लोअर स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने के कई तरीके हैं। आदमी खुद इंप्रूव करे, पढ़े लिखे, बुक्स पढ़े, ट्रेनिंग अटेंड करे, कोई प्रोग्राम अटेंड करे, कोई काउंसलिंग करवाए, इस तरीके से अपनी लोअर स्ट्रेंथ को भी हायर स्ट्रेंथ में चेंज कर लेते। लेकिन लोअर स्ट्रेंथ पहली बात तो ये कि मालूम होनी चाहिए। नॉर्मली हम लोग अपनी लोअर स्ट्रेंथ को समझते नहीं हैं, या समझते हैं तो समझना नहीं चाहते, उसको नहीं करना चाहते, लेकिन उसको हाईलाइट कीजिए, बहुत अच्छी चीज है कि भाई हमारे अंदर ये कमी है और वो कमी है तो उस कमी को कैसे दूर किया जाए। अगर ये काम कर लेंगे तो बहुत अच्छा होता है। तो कुंभ लगन वाले जातकों में जो कुंभ लगन के प्राणी होते हैं, मनुष्य होते हैं या स्त्रियां होती हैं या कुंभ राशि के, उनके अंदर ये थोड़ी चीज होती है कि अनप्रडिक्टेबल होते हैं। मतलब उनका पता नहीं चलता कि क्या व्यवहार कर दें आपके साथ या क्या कैसे वो कोई काम करें, अप्रत्याशित से बोलते हैं ना, वो कर सकते हैं। उत्तेजित हो जाएं तो थोड़े चिड़चिड़े जाते हैं, अगर एक्साइटमेंट हो जाए उन्हें थोड़े चिड़चिड़े जाते हैं। इसलिए उनको इंग्लिश में एक वर्ड है इसेंट्रिक, इसेंट्रिक भी कहा जाता है, सनकी बोलते हैं जिसको। इसेंट्रिक भी थोड़े टाइप के होते हैं, वो चिड़चिड़े हो जाते हैं उत्तेजित होने पे। अगर संघर्ष किसी से है तो संघर्ष को जारी रखेंगे, बहुत आसानी से संघर्ष खत्म करना नहीं चाहते, ये इनके अंदर थोड़ी दिक्कत रहती है। जिद्दी होते हैं थोड़े, क्योंकि स्थिर राशि है, मैंने आपको बताया पहले ही, स्थिर राशि वाले कमिटमेंट कर ली तो कर ली, अपने आप की नहीं सुनना, फिर वो हिसाब किताब होता है। तो स्टब स्टबॉर्न जिसे कहते हैं या जिद्दी जिसे कहते हैं कि वो जिद्दी होते हैं, चतुर होते हैं। अपने विचारों को, जो भी इनके विचार हैं उसको साझा करने के लिए तैयार नहीं रहते, अनविलिंग टू शेयर आइडियाज। ये थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है कि जो इनके विचार हैं उनको आसानी से ये शेयर नहीं करते, ये थोड़ा सा रहता है। अगर ये चीज को भी ये इम्प्रूव कर लें, लोगों को चीजों को शेयर करें, बताएं, तो बहुत फायदा हो सकता है। थोड़े क्यूरियस होते हैं दूसरों के बारे में, दूसरों के बारे में जानने के मामले में बड़े उत्सुक होते हैं। अपने बारे में इतना नहीं, लेकिन दूसरों के बारे में बहुत सुनना चाहते हैं, गॉसिप करना चाहते हैं कि क्या है, दूसरों के बारे में जानना बहुत चाहते हैं। ये थोड़ी सी इनके अंदर कुछ लोअर स्ट्रेंथ है जिनको दूर कर लें तो बहुत अच्छा अपने आप में ये गुण बन जाते हैं। शास्त्रों में इसके लिए श्लोक दिया हुआ है कुंभ लगन वाले के लिए, जिसके अंदर उनकी क्वालिटीज दी गई हैं। वो कहते हैं कुंभ लगन नरो जाते हैं स्थिर चित्त सती सहोदय परदारा तो नित्यम मृदुकाय महासुखी। ये क्या कहते हैं कि कुंभ लगन वाले जातक जो होते हैं, उत्पन्न जातक कुंभ लगन में स्थिर बुद्धि वाले होते हैं, स्थिर चित्त वाले, स्थिर बुद्धि वाले होते हैं, मैत्री संबंध बनाने में कुशल होते हैं। जैसे पीछे बताया आपको कि मैत्री संबंध बनाने में कुशल होते हैं ये लोग। विशेषकर स्त्रियों से संबंध करने में प्रवीण होते हैं। कोमल व सुंदर शरीर होता है इन लोगों का। ऐसे जातक कभी गुप्त रूप से कार्य करने में कुशल होते हैं। मैंने बताया ना कि अपने आइडिया को शेयर नहीं करते, ये थोड़ी ये दिक्कत होती है। अत्यंत परिश्रमी होते हैं, कठोर काम श्रम करने वाले होते हैं, लेकिन दूसरों को चोट पहुंचा देते हैं कई बार। इनमें एक प्रॉब्लम ये रहती है। रचनात्मक प्रवृत्ति के होते हैं, अच्छी प्रवृत्ति होती है, रचना करते हैं, इन्वेंटिव, जैसे पीछे बोला था हम लोगों ने कि इन्वेंटिव टाइप के होते हैं, स्थिर ढंग से कार्य करने वाले होते हैं। जीवन काल में संघर्ष भी करना पड़ता है, दिमाग बहुत तेज होता है इनका, मेमोरी बहुत शार्प होती है और थोड़ा खरी खरी कहने वाले होते हैं। इनके लिए ये थोड़ी सी सावधानी है कि ये ना ये बहुत गर्म खाएं ना बहुत ठंडा खाएं और रोज एक्सरसाइज करें तो इनके अंदर ये जो लोअर क्वालिटीज हैं या लोअर स्ट्रेंथ है, ये इनकी हायर स्ट्रेंथ में चेंज हो जाएंगी और ऐसी कोई प्रॉब्लम इनको रहेगी। तो ये था कुंभ लगन के बारे में या कुंभ राशि के बारे में जो जातक हैं उनके स्वभाव के बारे में। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि हम लोग अभी astrology का, एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इच्छुक हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा हम कुंडली प्रैक्टिस कराते हैं, कुंडली कैसे देखें, जो लोग इच्छुक हों तो वो भी दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।